नमस्कार, न्यूज पीआर में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ प्रीति। बिहार में कोरोना के खतरे को देखते हुए अब बिहार सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है। दरअसल बिहार सरकार ने फैसला लिया है कि तीन दिनों तक अब पार्क और उद्यान पूरी तरीके से बंद रहेंगे, यानी कि 31 दिसंबर से लेकर के 2 जनवरी तक पार्क, उद्यान जिसमें जू भी शामिल है, वो सभी पूरी तरीके से बंद रहेंगे। यानी कि तीन दिन तक ये जो पार्क और उद्यान है वो बंद रहेंगे। आपको बता दें कि सीएम नीतीश कुमार ने भी कह दिया है कि अब कोरोना की तीसरी लहर आ चुकी है, इससे बचने के लिए बिहार सरकार हर संभव प्रयास करेगा। उन्होंने एक लेटर भी जारी किया है, बिहार सरकार की तरफ से एक लेटर जारी किया गया है जिसे आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस लेटर में साफ तरीके से लिखा हुआ है कि 3 जनवरी तक अब पार्क और उद्यान पूरी तरीके से बंद रहेंगे। ये कोरोना के नए वायरस यानी कि नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के खतरे को लेकर के लिया गया है। बता दें कि इस बार नए साल का जश्न चिड़ियाघर, राजधानी वाटिका व अन्य पार्क उद्यानों में नहीं मनाया जाएगा। मंगलवार को आपदा प्रबंधन समूह की बैठक के बाद मुख्य सचिव त्रिपुरारी शरण ने 31 दिसंबर से 2 जनवरी तक चिड़ियाघर समेत सभी पार्क व उद्यान को पूरी तरीके से बंद रखने का आदेश जारी किया। गृह विभाग की ओर से मंगलवार की रात जारी निर्देश में कहा गया कि कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के प्रसार के बीच नववर्ष की पूर्व संध्या तथा प्रथम दिवस को होने वाले आयोजन को लेकर सार्वजनिक स्थल पर भीड़ एकत्रित होने की संभावना है। ऐसे में कोरोना को लेकर 15 दिसंबर को जारी आदेश में आंशिक संशोधन करते हुए पार्कों को तीन दिनों तक बंद रखने का आदेश दिया गया है। हालाँकि इसके अतिरिक्त सभी प्रकार के सामाजिक, राजनीतिक, मनोरंजन, खेलकूद, शैक्षणिक, सांस्कृतिक एवं धार्मिक आयोजनों व कार्यक्रमों में उपस्थित व्यक्तियों को हर हाल में कोविड 19 को लेकर के जारी मानकों का पालन करने का निर्देश दिया गया है। कार्यक्रम में शामिल होने वाले व्यक्तियों को मास्क पहनना व सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना अनिवार्य होगा। इसका अनुपालन सुनिश्चित करने का दायित्व कार्यक्रम प्रबंधक का होगा। बता दें कि बिहार में कोरोना संक्रमण के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। मंगलवार की बात करें तो राजधानी पटना से 10, गया से 17 समेत सैंतालीस नए कोरोना पॉजिटिव मरीज मिले हैं। एक दिन पहले राज्य के शेखपुरा जिले में 16 बच्चे समेत 20 मरीज मिले थे। बिहार सरकार ने अपनी रिपोर्ट में 26 नए कोरोना पॉजिटिव मिलने की पुष्टि की। स्वास्थ्य विभाग की ओर से राजधानी में 10, गया से 17 मरीजों के अलावा औरंगाबाद से 4, मुंगेर से 3, नवादा, किशनगंज से 2, 2, पूर्णिया, रोहतास, समस्तीपुर, बेगूसराय, भागलपुर, जहानाबाद, मधुबनी, सीतामढ़ी और वैशाली से एक एक संक्रमित मिला है। आपको बता दें कि नए साल के जश्न की तैयारियों को लेकर के कई पार्कों में ऑनलाइन बुकिंग तक शुरू हो गई थी। पटना के जू में ऑनलाइन बुकिंग हो रही थी कि ताकि लोगों को अब लाइन में लग करके जू ना आना पड़े, लेकिन अब उनके इन प्लानिंग पर पानी फिर चुका है, क्योंकि बिहार सरकार ने यह आदेश जारी कर दिया है कि अब तीन दिनों तक ये पार्क और उद्यान बंद रहेंगे। यानी नए साल के जश्न की तैयारी इस बार फीकी हो जाएगी ओमिक्रॉन वायरस को देखते हुए। आपको बता दें कि बिहार में एक साथ सैंतालीस मरीज मंगलवार को सामने आए हैं। इन मरीजों को देखते हुए ही बिहार सरकार ने रात में, मंगलवार की रात में ये बड़ा फैसला लिया है।
इस खबर में इतना ही। आप बने रहे न्यूज पीआर के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। धन्यवाद।